एक गांव में चार मित्र रहते थे। उनमें से तीन पढ़े लिखे और विद्वान थे, पर उन्हें सामान्य ज्ञान की कमी थी। चौथा मित्र इतना विद्वान नहीं था, लेकिन हर बात की सामान्य जानकारी रखता था। वह काफी व्यावहारिक था और अपने अच्छे बुरे की समझ रखता था। एक दिन तीनों मित्रों ने तय किया कि उन्हें अपने ज्ञान के बल पर धन कमाना चाहिए। वे अपनी किस्मत आजमाने के लिए दूसरे देश के लिए चल पड़े। वे चौथे मित्र को साथ नहीं ले जाना चाहते थे क्योंकि वह अधिक पढ़ा लिखा नहीं था, लेकिन बचपन का मित्र होने के नाते उसे भी साथ ले लिया। चारों ने यात्रा आरंभ की। रास्ते में एक घना जंगल पड़ा। एक जगह पेड़ के नीचे हड्डियों का ढेर दिखाई दिया। एक मित्र बोला, विज्ञान की जानकारी को परखने का अच्छा अवसर है। ये तो किसी मरे हुए जानवर की हड्डियां लगती हैं, चलो इसे फिर से जिंदा करने की कोशिश करते हैं। पहले मित्र ने कहा, मुझे हड्डियां जोड़कर ढांचा बनाना आता है। उसने कुछ मंत्र पढ़े और हड्डियों का कंकाल बन गया। दूसरे मित्र ने कुछ मंत्र पढ़े तो कंकाल पर खाल आ गई और शरीर में खून दौड़ने लगा। अब वह एक निर्जीव शेर दिखने लगा। अपनी उपलब्धि पर प्रसन्न होते हुए तीसरा मित्र बोला कि वह उस बेजान शरीर में प्राण डाल देगा। चौथा मित्र चिल्लाया, रुको, ये तो शेर लगता है, जिंदा होते ही हम सबको मारकर खा जाएगा। लेकिन तीनों मित्रों ने उसकी बात पर ध्यान नहीं दिया और उसे मूर्ख बताकर शेर को जिंदा करने लगे। तब चौथा मित्र बोला, बस एक क्षण रुकना, कहकर वह पास के ऊंचे पेड़ पर चढ़ गया। अपने मित्र की बात अनसुनी कर तीसरे मित्र ने जैसे ही मंत्र पढ़े, शेर के प्राण लौट आए। वह भयंकर शेर उन्हें देखकर दहाड़ने लगा। उसने पल भर में झपट्टा मारा और सभी मित्रों को मार डाला। जब शेर चला गया तो चौथा मित्र पेड़ से उतरा। उसे अपने मृत मित्रों को देखकर बहुत अफसोस हुआ। उदास और दुखी मन से वह अकेला घर लौट गया। शिक्षा, सामान्य ज्ञान के बिना कोई भी विद्या अधूरी है।